SGX Nifty में 300 पॉइंट से ज़्यादा की गिरावट, यूएस मार्केट्स के अंदर भारी गिरावट हमें देखने को मिली। तो क्या इसका मतलब ये है कि कल निफ्टी में हमें बड़ा गिरावट या बड़ा क्रैश देखने को मिल सकता है? और अगर ऐसा होता है तो कौन से इंपॉर्टेंट लेवल्स हैं निफ्टी के अंदर जिन पे हमें नजर रखनी पड़ेगी, देखेंगे हम लोग आज की वीडियो में। Welcome to Investographer, मेरा नाम है अंकित एंड वीडियो शुरू करने से पहले जल्दी से लाइक का बटन दबा दो एंड कमेंट सेक्शन के अंदर वी आर द इन्वेस्टोग्राफर्स लिख दो। साथ ही साथ जो लाइक का नंबर आपको दिखता है वो भी डाल देना, 500 लाइक्स का हमारा टारगेट है। इसी के साथ जल्दी से एनालिसिस की तरफ आते हैं। अगर मैं आपको सीधा SGX Nifty के ऊपर ले चलूं तो SGX Nifty को अगर हम देखते हैं तो SGX Nifty already हमें कल निफ्टी की क्लोजिंग के बाद ऑलमोस्ट 300 पॉइंट से ज़्यादा की गिरावट दे चुका है। तो इसका मतलब कि डेफिनेटली कहीं ना कहीं हमें ग्लोबल इन्वेस्टर्स या ग्लोबल प्लेयर्स के थ्रू निफ्टी के अंदर सेलिंग ज़रूर देखने को ऑलरेडी मिल चुकी है। अब जिन लोगों को ये नहीं पता कि SGX Nifty क्या होता है, तो SGX Nifty बहुत ही सिंपल चीज़ है। जैसे कि हमारे इंडिया के अंदर एनएसई और बीएसई दो अलग-अलग एक्सचेंज हैं जहाँ पे स्टॉक्स ट्रेड होते हैं, फ्यूचर्स ट्रेड होते हैं। वैसे ही सिंगापुर के अंदर जो एक्सचेंज है उसको हम सिंगापुर एक्सचेंज यानी एसजीएक्स कहते हैं। तो जो निफ्टी के फ्यूचर के जो कॉन्ट्रैक्ट्स हैं जो सिंगापुर एक्सचेंज पर ट्रेड होते हैं उसको SGX Nifty हम लोग बोलते हैं। तो अब ये क्यों इंपॉर्टेंट है या इसको क्यों ट्रैक किया जाता है, तो निफ्टी का जैसे कि आपको पता है टाइमिंग 9:15 AM से लेकर के 3:30 PM पे निफ्टी क्लोज हो जाता है, इंडियन मार्केट्स क्लोज हो जाते हैं, एनएसई और बीएसई क्लोज हो जाते हैं। पर जो एसजीएक्स है, जो सिंगापुर एक्सचेंज है, वो सुबह 6:30 बजे इंडियन टाइमिंग से रात के 1:30 बजे इंडियन टाइमिंग तक ऑपरेट करता है। तो ऐसे में क्या होता है कि जो ग्लोबल एक्शन होता है या जो निफ्टी के क्लोजिंग के पहले या बाद का जो एक्शन होता है वो भी हमें सिंगापुर एक्सचेंज पे आता हुआ दिखाई देता है। तो कहीं ना कहीं जो ग्लोबल मार्केट्स के अंदर मूवमेंट्स होते हैं या कहीं अगर ओवरनाइट कुछ बड़ा एक्शन होता है तो उसके लिए हम SGX Nifty को ट्रैक करते हैं कि क्या कोई बड़ा फॉल या कोई बड़ी रैली हमें अगले दिन गैप अप या गैप डाउन के थ्रू हम एक्सपीरियंस कर सकते हैं या नहीं। इसके लिए हम उसको ट्रैक करते हैं, खाली रेडार पे रखते हैं। तो SGX Nifty के अंदर अगर हम देखें तो कल की निफ्टी की क्लोजिंग जो कि निफ्टी में हमें अराउंड अराउंड, अ, 750 के आसपास देखने को मिली, अ, और SGX Nifty की अगर हम बात करें तो कल हमें क्लोजिंग लगभग 820, 830 के आसपास देखने को मिली, क्योंकि वो फ्यूचर है और अभी अभी सितंबर का मंथ स्टार्ट हुआ है रिसेंटली, तो ऐसे के अंदर अभी टाइम वैल्यू उसमें काफ़ी ऑलमोस्ट 70-80 पॉइंट्स की बाकी है। इस वजह से वो निफ्टी के कंपैरिजन में 70-80 पॉइंट्स एडवांस में या आगे चलता हुआ दिखाई दे रहा है। तो वहाँ से अगर हम कंपेयर करें तो SGX Nifty almost हमें आज अभी करंट प्राइस पर अभी भी ट्रेड हो रहा है, अभी भी आप देखोगे मूव हो रहा है प्राइस इसका, बट फिलहाल हमें वीडियो रिकॉर्ड करते वक्त ऑलमोस्ट 2 बजे के अराउंड ये 300 पॉइंट के अराउंड नीचे हमें देखने को मिल रहा है। अब देखने वाली बात क्या होगी, आज ग्लोबल मार्केट्स जब खुलेंगे, यूएस मार्केट्स शाम को, तो वहाँ पे क्या एक्शन होता है, क्या यूएस मार्केट्स के अंदर हमें एक बाउंस बैक देखने को मिलता है, एक थोड़ा सा, अ, रैली हल्की सी देखने को मिलती है। तो अगर ऐसा होता है तो चांसेस हैं कि SGX Nifty में भी थोड़ी रिकवरी हमें देखने को मिले और शायद कल उतना कोई बड़ा एक्शन हमें मार्केट में एटलीस्ट ओपनिंग में गैप अप या गैप डाउन में देखने को ना मिले। बट यहीं पे अगर ये फॉल कंटिन्यू होता है या इतना भी रहता है 300 पॉइंट माइनस या उससे ज़्यादा अगर जाता है नीचे की तरफ, अ, जब ग्लोबल मार्केट खुलते हैं शाम को, तो फिर चांसेस हैं कि हम इंडियन मार्केट्स में भी एक काफ़ी बड़ा गैप डाउन देख सकते हैं और उसके लिए हमें रेडी रहना है, उसके लिए हमें कॉशियस रहना है और उसको पहले से डिस्काउंट करके एटलीस्ट हमारे माइंडसेट के थ्रू हमें उसको मान करके चलना है कि इतना फॉल हम उम्मीद कर सकते हैं। बाकी SGX Nifty अगर आप चाहो तो रात को जब क्लोज होता है या सुबह भी आप जाकर के ट्रैक कर लेना कि क्या वो डिफरेंस कम हुआ है, क्या रिकवरी आई है या फिर और फर्दर गिरा है, तो उससे आपको थोड़ा और अच्छे से आइडिया लग जाएगा। तो ये फिलहाल SGX Nifty के ऊपर अपडेट है। इसी के साथ एक बार ग्लोबल मार्केट्स की हम बात कर ही रहे हैं तो ग्लोबल मार्केट्स का चार्ट भी थोड़ा सा देख लेते हैं कि वहाँ पे हमें किस तरीके का एक्शन यहाँ पे देखने को मिला। तो नैस्डैक की अगर हम बात करें, जैसा कि हम काफ़ी दिनों से देख रहे हैं, हालांकि ऐसा नहीं है कि फॉल आज ही हुआ है, काफ़ी दिनों से हम देख रहे हैं कि लगातार एक फॉल एक्सपेक्टेड था। जैसा कि हम उम्मीद भी कर रहे थे कि इस बार एक हल्का सा फेक ब्रेकआउट हमें देखने को मिल सकता है ट्रेंड लाइन का, और जैसे ही अगर आप ध्यान से देखो ये ग्रीन जोन हमने पहले से बना रखा था, तो ग्रीन जोन के हायर साइड पे जाकर के वहाँ से रिजेक्शन ले लिया इसने और रिसेंटली काफ़ी स्ट्रॉन्ग एक फॉल भी दिया मंडे को, एंड उसके बाद हमें वो अभी कंटिन्यू ही होता हुआ दिखाई दे रहा है। सॉरी, ये जो फॉल था ये फ्राइडे को था, तो वो बड़ा फॉल होने के बाद जो इसका एक kind of head and shoulder pattern यहाँ पे कंफर्म हुआ शॉर्ट टर्म के अंदर, उसके बाद वो फॉल हमें कंटिन्यू ही होता हुआ दिखाई दे रहा है। कल इसने क्लोजिंग बेसिस पर अपना यहाँ पे एक जो सपोर्ट लाइन थी वहाँ एग्जैक्टली हमें सपोर्ट लेता हुआ दिखाई दिया है। ऐसे में अगर आज एक हल्का सा बाउंस बैक या थोड़ी रिकवरी आती है तो वो कहीं ना कहीं SGX Nifty को भी कूल डाउन करने में हेल्प करेगी। इसी के साथ अगर हम डाउ जोन्स की बात करें, डाउ जोन्स में भी सेम पैटर्न है, एक अच्छा फॉल फ्राइडे से कंटिन्यू होता हुआ दिखाई दे रहा है, बट ये भी अपने सपोर्ट जोन पर है। तो यहाँ से अगर एक अच्छी रिकवरी या थोड़ा भी बाउंस बैक आता है तो वो कहीं ना कहीं SGX Nifty को भी हेल्प करेगा थोड़ा रिकवर करने में, और इंडियन मार्केट में एटलीस्ट ओपनिंग पे हमें कोई बहुत बड़ा एक्शन गैप अप या गैप डाउन, गैप डाउन के थ्रू देखने को नहीं मिलेगा। बट वहीं पे अगर ये यूएस मार्केट में जो सपोर्ट्स हैं ये तुरंत ब्रेक हो जाते हैं और एक बड़ी कैंडल या एक बड़ा फॉल कंटिन्यू होता है यहाँ पे, तो वो फिर कल निफ्टी की ओपनिंग के लिए काफ़ी बुरी चीज़ या काफ़ी एक बुरा पॉइंट हो सकता है और हमें उसमें काफ़ी ज़्यादा अलर्ट रहना पड़ेगा। इसी के साथ S and P 500 जो कि एक ब्रॉड इंडेक्स है यूएस का, जो यूएस के टॉप 500 स्टॉक्स को ट्रैक करता है, उसमें भी अगर आप देखो तो कल फॉल कंटिन्यू होता हुआ दिखा, सपोर्ट लिया और सपोर्ट पे हल्का सा अगर हम देखें तो सपोर्ट लेता हुआ भी दिख रहा है इस टाइम पे, जो ये बेसिकली फ्यूचर इसके ट्रेड हो रहे हैं आउट ऑफ मार्केट टाइमिंग के अंदर भी। बट अगर ये सपोर्ट जोन जो है ये आज टूटता हुआ हमें दिखता है नीचे की साइड, तो फिर चांसेस हैं कि कल हम निफ्टी में एक बहुत ही बड़ा गैप डाउन एक्सपेक्ट कर सकते हैं। बट अगेन चांसेस थोड़े बहुत ये रह सकते हैं कि अगर गैप डाउन बहुत ही बड़ा आता है 400-500 पॉइंट टाइप, तो कहीं ना कहीं हम उसमें इंट्राडे में थोड़ा बहुत बाइंग आते हुए देख सकते हैं। देखने वाली बात ये होगी कि इंट्राडे में जो बाइंग वापस से आती है बड़े गैप डाउन के बाद, क्या उसके बाद सेलिंग वापस से कंटिन्यू होती है सेकेंड हाफ ऑफ मार्केट में? क्योंकि देखिए इंडिया अभी एक बहुत ही अच्छा एडवांटेज एंजॉय कर रहा है जिसको हम कहते हैं there is no alternative, TINA करके बोला जाता है, देयर इज नो अल्टरनेटिव। तो ये बेसिकली क्या होता है कि जब हो सकता है आपके मार्केट में या आपके उस ऑप्शन के अंदर उतनी स्ट्रेंथ ना हो, बट कहीं ना कहीं आपका जो ऑप्शन है वो आपके पास ओनली अवेलेबल या बेस्ट अवेलेबल ऑप्शन है। तो इंडिया के अंदर थोड़ा ये एक एंजॉय कर रहा है इंडिया पॉजिटिव पॉइंट कि बाकी इकोनॉमीज़ के कंपैरिजन में, बाकी मार्केट के कंपैरिजन में India is a good alternative for global investors. तो वो एक अच्छा एडवांटेज इंडिया एंजॉय कर रहा है। बट उस एडवांटेज के अलावा अगर हम रियल मार्केट इकोनॉमिक्स के अंदर, रियल मार्केट डेटा के अंदर जाएं तो वहाँ पे भी चीज़ें बहुत ज़्यादा पॉजिटिव नहीं है कंपेयर टू यूएस या कंपेयर टू यूरोप। हम लोग रिसेशन के फियर में नहीं हैं, बट अगर ग्लोबली रिसेशन आता है तो आपको एक चीज़ समझनी है कि भले ही इंडियन इकोनॉमी इफेक्ट ना हो पर स्टॉक मार्केट ज़रूर इफेक्ट हो सकता है, क्योंकि ग्लोबली अगर रिसेशन आता है तो ग्लोबल जो इन्वेस्टर्स हैं, एफ I eyes जिनको हम कहते हैं, वो अपना पैसा पुल आउट करेंगे क्योंकि उनको मनी की रिक्वायरमेंट होगी, वो पैसा पुल आउट करेंगे, वो पैसा अपने सारे इन्वेस्टमेंट से थोड़ा थोड़ा पुल आउट करेंगे, तो इंडिया से भी पैसा पुल आउट होगा। हो सकता है रिसेशन का अगर फियर आता है या रिसेशन आ भी जाता है तो जितना फॉल बाकी इकोनॉमीज में होता है उसके कंपैरिजन में थोड़ा कम हो, बट फॉल तो होना काफ़ी ज़्यादा प्रोबेबिलिटी रखता है ऐसे के अंदर। तो कॉशियस रहिए, सतर्क रहिए, सावधान रहिए। और देखने वाली बात यह रहेगी कि इंडिया निफ्टी के अंदर जो हम मेजर लेवल्स अपने बना करके बैठे हैं उन लेवल्स के ऊपर या नीचे कोई अगर एक्शन होता है तभी हम कोई मेजर एक्शन निफ्टी में लेंगे, अदरवाइज हम थोड़ा शांति से बैठेंगे। और इसको हम कहते हैं चॉपी मार्केट। आपने देखा किस तरीके से मंडे को बहुत ही बड़ा गैप डाउन, 400 पॉइंट का गैप डाउन और क्लोजिंग बेसिस पर भी ऑलमोस्ट 250 पॉइंट का फॉल हमें देखने को मिला। फिर इमीडिएटली कल हमें 450 पॉइंट की रैली देखने को मिल गई। अब चांसेस हैं कि कल शायद हमें फिर से एक बड़ा गैप डाउन या कुछ देखने को मिल सकता है। तो इसको हम कहते हैं चॉपी मार्केट। चॉपी मार्केट क्या होता है, एक दिन बहुत तेज़ी से ऊपर जाएगा, एक दिन बहुत तेज़ी से नीचे आएगा। तो ये बेसिकली किसी भी साइड के प्लेयर्स को खेलने नहीं देगा। तो ऐसे में एक अच्छे इन्वेस्टर को, एक अच्छे ट्रेडर को क्या करना होता है, उसको बाहर बैठ करके गेम को एंजॉय करना होता है। डांस देखो निफ्टी का, निफ्टी जब क्लैरिटी दे किसी भी डायरेक्शन की तब आप कोई एक्शन लो, अदरवाइज शांति से बैठो, अपने पैसे को प्रोटेक्ट करो। ज़बरदस्ती एक्शन लेकर के पैसा लूज करोगे उससे बेटर है पैसे को प्रोटेक्ट करो, जब डायरेक्शन क्लियर हो जाए तब कोई एक्शन लो। तो I hope ये छोटा सा अपडेट आपको पसंद आया होगा। और इस तरह के अपडेट वीडियोस पे रिसेंटली आपने काफ़ी प्यार दिया है, तो हम लोगों ने सोचा है कि हम इस तरह के अपडेट वीडियोस थोड़ी मेहनत करके कंटिन्यू करेंगे। और अगर आपको ये पसंद आते हैं तो भर भर के लाइक करिए, दोस्तों के साथ, फैमिली मेंबर्स के साथ, फ्रेंड्स, कलीग सबके साथ शेयर करिए ताकि हमें और मोटिवेशन मिले इस तरह के वीडियोस कंटिन्यू करने के लिए। I hope आपको अच्छा लगा होगा, और अगर अच्छा लगा है तो लाइक दबाइए। डिस्क्रिप्शन में और पहले कमेंट के अंदर हमारे Big Bulls Club की लिंक है। अगर आप हमारे साथ डायरेक्टली जुड़ना चाहते हैं, हमारे ट्रेड्स, हमारे इन्वेस्टमेंट्स को फॉलो करना चाहते हैं तो Big Bulls Club को आप ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ हम सारे Updates देते हैं, साथ ही साथ डेली हम लोग डेढ़ घंटे आपके साथ बैठते हैं पर्सनली और आपके साथ बैठ के बात करते हैं, आपके डाउट्स, आपकी क्वेरीज, आपकी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करते हैं। Thank you.